मिरजब और रसोई गेस की किल्लत से लोग परिशान है गेस के लिए गंटो लाइन में खड़े होकर इंतजार करना पड़ रहा है एक हफते से लोग परिशान है अधिकारियों के मताबिक कुम्ब में भीड और ट्रैफिक की वज़े से गेस की सप्लाय बादित हो रही है इन द लोगों का कहना है कि गंटों खड़े रहने के बाद भी गेस नहीं मिलती है सुबह से ही लाइनों में खड़े रह जाते हैं सबसे बुरा हाल अस्मिता और विंद्वस साम वासनी गेस एजनसी का है इसके बारे में मैं ये बताना चाहरा हूँ कि हमारे हाँ मिर्जा पुर जनपद में गेस जो ही लोड आता है वो इलहाबाद से आता है अलहाबाद में इस समय कुंभ मेला लगा हुआ है वहाँ से आने वाली गाड़े में इतनी ट्रैफिक लगा हुआ है इतना जाम लगा हुआ है कि असमिता गैस एजनसी ने लिग करके दिया हुआ है कि हमने 5 लोड का पांच लुडिया ने पंदर सव गैस रिफिल कराने का उसने पैसा वहां भेजा एक कमपनी में वो गाड़ियां वहां से चली हैं लेकिन रास्ते में इतना जाम लगा हुआ है एतनी गाड़ियों का ट्रैफिक बन गया है कि वो धीरे धीरे गाड़ियां आ रही हैं जैसे जैस इस समय अभी अभी यह दस तारिफ को अभी असनान था संडे को इसलिए अब धीरे दर प्रवाह कम हो रहा है भीड़ कम हो रही है ट्रैफिक अब शुरू खतम हो रही है अब गाड़ियां आ रही है दिरे दिरे एक दो दिन के अंदर यह बिलकु सही सित्ली हो जाएगी तो लाइन में लगे हुए है अच्छा तो क्या उमीद है आपको कि सेलेंडर मिल जाएगी तो बाहर सब सेलिंग हो रही है तो यह योगियों मोधी सरकार में क्या आपने आसा किया था कि ऐसा होगा ऐसा तो नहीं सुचा था हां ऐसा हो रहा है कि अब हम स्वाजे से लगे हैं अभी तक मिलाना याद तक अभी है इतना टाइम तक हम बैठे नहीं जाते आदे थे लेके चले जाते यही सरकार में आके हम परसान हो गए जब सी यह सरकार बनी हैं में गए सिलेंडर से परसानी हो रही है तो कि इतने बज़े आप यहां आ कि श्यां मृद्य तो एभी तक तो यह इसी महां में दिग्कत है कि से पहले दिग्ड़ तहीं इसी महिने में इतना दिग्कत हो रहा है डिये की महिने जब से कुंब का चर्चा चल रहा तब से ऐसा दिग्नल् Ciao झाल